सरकार दुनिया में बनी है इस तरह की, जो झूठे वादे जित मैंने करके आते हैं और फिर जनता को समझिए कि चूना लगा देते हैं। और ये सरकार जो रोड पर धरना प्रदर्शन ये खुद करने वाली सरकार थी, ये जो खुद वहाँ से जंतर मंतर से लेकर के राजघाट से लेकर के और धरना पर भूख हड़ताल बैठने वाली सरकार जो आज हम लोगों को प्रदर्शन नहीं करने दे रहा, हम लोगों को वहाँ आवाज़ तक नहीं जाने।
कानून होते हुए भी ऐसा नहीं कि कोई लीगल पोजीशन क्लियर नहीं है। लीगल पोजीशन बहुत अच्छे तरीके से क्लियर है और उस पे बावजूद ये आम जनता की आंख में ये धूल झोंक रहे हैं। अट्ठाईस लोग तो मतलब आप ही के, मतलब हम लोग तो गए भी हैं मीडिया के साथ ही, मतलब पेपर में आ रहा है कि अट्ठाईस लोग।
अंदर ताला बंद करके मजदूरों से काम करवाया जाता है, जिस वजह से मजदूर निकल के भी नीचे नहीं आ पाए और लोग जल करके मर गए। इस तरह की घटनाएं हम देख रहे हैं। बवाना के अंदर अगर आपको याद हो, फैक्ट्री में बाहर ताला लगा हुआ था।
नमस्कार, मैं राशिद और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. राजधानी दिल्ली में मुंडका इलाके में जलकर 28 लोगों की जान चली जाती है और उसके लिए यहाँ मांगों पर हैं आज एक्ट टू, जो सिविल लाइन के यहाँ दिल्ली सीएम आवास के बाहर खड़े हैं। तमाम बैनर यहाँ पर हैं, मैं दिखा सकता हूँ। दिल्ली के कारखानों को मौत का कारखाना बनाने वाली केंद्र सरकार, दिल्ली की सरकार मुर्दाबाद। दूसरे दूसरे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दिल्ली के कारखानों का मौत का कारखाना बनाने वाली दिल्ली सरकार मुर्दाबाद। मजदूरों की हत्या ऑन है, संसद और विधानसभा मौन है। इन सभी के बैनर तले यहाँ पर मजदूरों के लिए आवाज़ उठाई जा रही है। मेरे साथ यहाँ मौजूद हैं कुछ लोग जिनसे मैं बात करना चाहता हूँ आपको। आइए बात करते हैं। हम क्या कहना चाहती हैं, मजदूरों के साथ आज क्या हो रहा है, क्या कैसी हालत है उनकी?
देखिए, दिल्ली के अंदर जिस तरीके से एक के बाद एक फैक्ट्री के अंदर आग लगने की घटनाएं सामने आई हैं, इससे पहले भी आई हैं और जिंदा मजदूर जल के जा रहे हैं। इस पूरे मामले में हमारा मानना है कि सरकार की जो लापरवाही है, उनका जो गैर जिम्मेदाराना रवैया है, जिसकी वजह से मजदूरों की मौतें हो रही हैं। फैक्ट्री के अंदर ताला बंद करके मजदूरों से काम करवाया जाता है, तमाम हाँ, और इस पूरे मामले में भी हमने देखा कि जो लेबर लॉज हैं, जो फैक्ट्रीज के लॉज हैं, है ना, जो थ्री एग्जिट होने चाहिए, मुंडका के अंदर भी जो आग लगी उसमें एक ही सीढ़ी थी और सीढ़ी के ऊपर भी सामान रखा हुआ था, जिस वजह से मजदूर निकल के भी नीचे नहीं आ पाए और लोग जल करके मर गए।
ताला बंद करके।
इस तरह की घटनाएं हम देख रहे हैं। बवाना के अंदर अगर आपको याद हो, फैक्ट्री में बाहर ताला लगा हुआ था, है, जब मजदूरों की मौतें हुई थी। तो इस तरह की जो घटनाएं हैं और तमाम तरह के जो क्लियरेंस होते हैं, एनओसी जो ज़रूरी होती है किसी भी फैक्ट्रीज को खोलने के लिए, सरकार ने उन सारी चीज़ों को समाप्त कर दिया है, उस सा-, उन सारी चीज़ों की छूट दे दी है, जिसकी दिल्ली सरकार और केंद्र सरकार दोनों का ही इसमें रोल है, है ना, जिसकी वजह से हमको देखने को मिलता है कि भाई इस तरह की घटनाएं लगातार मालिकों की तरफ से इस तरह की लापरवाहियां और घटनाएं हो रही हैं और मज-, जिसमें आम मजदूरों की जान जा रही है।
किसने समाप्त कर दिया? मैम, अमूमन देखा जाता है कि दिल्ली मजदूर जो कि तमाम फैक्ट्रियों में, कारखानों में काम करते हैं, उनको अपने हक ही नहीं पता होते। आप कुछ ऐसा करती हैं जिनसे हक पता चले, कोई सर्वे या तमाम ऐसे कार्य?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, ऐसा है कि इस पूरे मामले में हमने सर्वे करके सरकार को भी, जब बवाना फैक्ट्री में आग लगी थी, हमने सर्वे कर करके सरकार के बीच में सौंपा था और ये बात कहा था कि भी दिल्ली के अंदर जो तमाम फैक्ट्रीज हैं उनके अंदर लेबर लॉस का, श्रम कानून का उल्लंघन किया जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी कोई घटना नहीं हुई और तब से लेकर के आज तक फिर से एक नई घटना हुई जहाँ इतनी बड़ी मात्रा में लोग मारे गए हैं, है ना।
जी। हम्म। हम्म।
तो ये तो और सबसे बड़ी बात देखिए कि ऐसा नहीं है कि सरकार को नहीं पता है कि क्या चल रहा है, लेकिन बावजूद इसके अगर आप चुप हैं, अगर आप इसके ऊपर कोई बोलने की ज़रूरत नहीं समझते, है ना, तो ये साफ-साफ दिखाता है कि आप चाहे अलग-अलग राज्यों में जाकर जो भी ढिंडोरा पीटे, आपके घर के अंदर आग लग रही है, लेकिन इस पर आप चुप्पी साधे हुए हैं।
मैम, कुछ आश्वासन मिला सरकार की तरफ से आपको, क्या जवाब मिला?
देखिए, हम लोग वहाँ पर गए, हम लोगों ने अपनी बात रखी, हम लोगों ने अपना मेमोरेंडम सौंपा और साफ-साफ हमने मांग की है कि जो विक्टिम्स हैं उनके परिवारों को 50 लाख मुआवजा दिया जाए।
हम्म। मान ली बात।
हाँ, सरकार तो क्या ही मानेगी जो सरकार की वो है, है ना, लेकिन इस सवाल पर अगर सरकार नहीं मानती है तो हमारा प्रदर्शन जारी रहेगा, ठीक है। और हमने साफ-साफ मांगा कि जो विक्टिम्स हैं उनके परिवारों को सरकारी नौकरी दी जाए और इस तरह की घटनाओं पर इमीडिएटली रोक लगाई जाए।
चलिए, क्या कहना चाहते हैं सर इस मामले में?
ये तो यही कहना चाहते हैं कि भाई इनको पूरी जिम्मेवारी लेना चाहिए, ठीक है ना। और श्रम एकदम भाग रही है जिम्मेवारी से, तो एकदम भाग रही है, ठीक है ना।
सरकार भाग रही है जिम्मेदारी से,
केजरीवाल सरकार बोल रही है कि भाई आपका एमसीडी के ने नहीं दिया है, ठीक है ना। एमसीडी कह रही है कि भाई केजरीवाल ने नहीं दिया है, तो ये जिम्मेवारी लेने से भाग रहे हैं, ठीक है ना।
दोनों पीछा छुटा रही है।
हाँ, दोनों पीछे छुड़ा रहे हैं, जबकि स्टैट्यूटरी कानून में मतलब जिसका जो जुरिस्डिक्शन है उसमें बहुत क्लियर लिखा हुआ है। तो मतलब कानून होते हुए भी ऐसा नहीं कि कोई लीगल पोजीशन क्लियर नहीं है, लीगल पोजीशन बहुत अच्छे तरीके से क्लियर है और उस पे बावजूद ये आम जनता की आंख में ये धूल झोंक रहे हैं।
सर, मौत का जो आंकड़ा है वो 28 है, लेकिन एक्चुअल पता चल पाया कि कितने कहाँ तक पहुंचा है जो?
देखिए, देखिए आ, मतलब न्यूनतम कम से कम 50 होगा, ठीक है, क्योंकि 28 लोग अभी भी लापता बताए जा रहे हैं। 28 लोग तो मतलब आप ही के, मतलब हम लोग तो गए भी हैं मीडिया के साथ ही, मतलब पेपर में आ रहा है कि 28 लोग लापता हैं।
जी
तो भाई लापता है, लाश नहीं मिल रही, तो भाई उतना देर आग लगा है, शाम में लगा, वो कल दोपहर तक नहीं बुझा था, तो, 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 हाँ?
तीन दिन तक बहुत भयंकर आग।
ठीक, तो, हाँ? तो आपको उसमें तो भाई राख हो गया होगा, प्लास्टिक का आग है, पहले तो बेहोश होते हैं लोग, फिर धीरे धीरे उसमें मर जाते हैं।
अच्छा, कब तक आप अपनी मांग जारी रखेंगे, कब प्रदर्शन जारी रखेंगे, क्या कहना चाहते हैं सरकार के लिए?
देखिए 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 आज तो।
हम लोग ए आई सी सी टी की ओर से, सेंट्रल ट्रेड यूनियन ए आई सी सी की ओर से आए हैं, ठीक है ना। दो तारीख को हम लोग ज्वाइंट, जो दिल्ली के सारे जो सेंट्रल ट्रेड यूनियन हैं सबके साथ हम लोग एक ज्वाइंट प्रदर्शन की बात कर रहे हैं। और हम लोग एक नागरिक के बीच हम लोग एक public meets, different awareness campaign, एक जन जन आंदोलन, जनमानस के बीच जाने की और एक बड़ा बड़ा एक आंदोलन हम लोग खड़ा करने की भी हम लोग बातचीत चल रही है।
जरूरत है इसकी,
जैसे जैसे लोग आप लोग को पता चलते रहेगा, ठीक है।
सर क्या कहना चाहते हैं, जो इतनी दिल्ली में मौत हो गई है, दर्दनाक मौत हो गई है, भयंकर ये हादसा था, कैसे देखते हैं उसको? सरकार से क्या जवाब मिल रहा है?
सरकार तो एकदम समझिए कि निकम्मी सरकार है, किसी का कोई जवाब तो दे नहीं रहे कोई भी सवाल का।
अच्छा, मतलब मजदूर की जान की कोई कीमत नहीं है।
ये सरकार जो है कोई कीमत नहीं है भाई। इस सरकार जो है पूरा पूरी मजदूर के सवाल पर आई थी और मजदूर विरोधी हो गई। हालांकि जो भी अभी तक सरकार दुनिया में बनी है इस तरह की, जो झूठे वादे झिट मैंने करके आते हैं और फिर जनता को समझिए कि चूना लगा देते हैं। और ये सरकार जो रोड पर धरना प्रदर्शन ये खुद करने वाली सरकार थी, ये जो खुद वहाँ से जंतर मंतर से लेकर के राजघाट से लेकर के और धरना पर भूख हड़ताल बैठने वाली सरकार जो आज हम लोगों को प्रदर्शन नहीं करने दे रहा, हम लोगों को वहाँ आवाज़ तक नहीं जाने दे रहा है।
अच्छा
मजदूरी की बात करने के बाद आज देखिए क्या हालात है।
सर, इस मामले में कोई सरकार की तरफ से आपको आश्वासन मिला?
आश्वासन क्या मिलेगा इन लोगों को? हम लोग जो है कि एक माने अल्टीमेटम दिए हैं, हम लोग मेमोरेंडम मिलने गया था, लोग कहा क्या है, हालांकि ऐसे ही देने वाले नहीं है।
अच्छा,
इसके लिए बेहद माने माने समय विस्तारित रूप से हम लोग एक आंदोलन की तैयारी कर रहे हैं और इनको समझिए कि एक जवाब दिया जाएगा जनता की तरफ से।
अच्छा जी,
लेकिन इनसे हम दो दो हाथ करने के लिए अब तैयार हो रहे हैं भाई, अब बैठेंगे नहीं हम लोग, चाहे जो भी है।
अच्छा
बहुत हो गई, माने कम से कम जब से ही सरकार आई है दिल्ली में तो जनसंहार हो गई है मजदूरों की। मैंने ऐसी जलाने चीता बना, फैक्ट्री क्या है कि चीता बन गई है यार।
सही, जो हादसे हुए हैं या साल में आए दिन होते रहते हैं।
हाँ हाँ, इनका कोई कीमत ही नहीं है, मजदूरों की क्या कीमत है यार। एक तो इनका पास रिकॉर्ड कोई नहीं है।
हम्म।
अब बताओ सत्तर से ज़्यादा लोग मरे हैं या सत्ताईस को दिखा रहा है, और उसमें खास करके औरतें जाते मरी है, और ज़्यादातर बेचारे बिहार और समझिए कि पूर्वांचल लोग थे और इतने गरीब लोग थे। आज उनका देखिए कोई हिसाब किताब नहीं है।
तो ये थे मेरे साथ यहाँ पर मौजूद जो प्रदर्शन कर रहे हैं, उन पीड़ित परिवारों के लिए मांग कर रहे हैं और देखना होगा कि आखिर इनको न्याय कब तक मिलेगा। कैमरामैन धर्मेंद्र के साथ राशिद, JANHIT AWAZ.